उडिसा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माजी ने पहरिस ओलंपिक में का से पदक विजेता पुदुश होकी टीम से मुलाकात कर टीम को बदाई दी इस दौरान उनके साथ उप मुख्यमंत्री कनक वर्धन सिंग देव भी मौचूद रहे उन्होंने का कि सबसे पहले मैं सबी खिलाडियों को बदाई देना चाहता हूँ कि जिस तभा का प्रदर्शन उन्होंने किया उसकी प्रशंसा के लिए मेरे पास शप्त नहीं है मैं आशा रखता हूँ कि अगले ओलंपिक में इनकी यात्वा उपर जाएगी 2600 उलंपिक में बावतिय होकी टीम जबूर गोड लेकर आई कि सबसे पहले मैं सबी खिलाडियों को टीम के कोच और सबको बदाई देना चाहता हूँ कि जिस तरह का प्रदर्शन उनने ओलंपिक में किया और जिस तरह से कांसे रख वो जीत के भारत 22 साल के बाद लेकर आए हैं उसके लिए उनको मेरे पास शब्द नहीं हैं उनको उनकी प्रसंसा करने की मैं आशा यही रखता हूँ कि अगले हिले ओलंपिक्स में यहां से यात्रा इनकी उपर ही उपर जाएगी और 2036 में गोल्ड श्योर इंडियन होकी वाबिस भारत को लेकर आएगी यह उनका बड़पन है कि उन्होंने उडिसा को अपना घर माना दूसरा घर माना और उडिसा के जन्रसाधारण के बारे में उन्होंने जो कहा कि यहां के पब्लिक जिस तरह का समर्थन उनको जब वो लोग खेलते हैं देते हैं उसके द्वारा वो लोग उत्साहित होते हैं और अपना बेस परफॉर्मंस देने के लिए वो लोग आगे बठते हैं